कॉंग्रेस के पूर्वराष्ट्री अध्यक्ष और वर्तमान कॉंग्रेस सांसद राहुल गांधी की भारत जोडो नियायात्रा आज मध्य प्रदेश के धार जिले के बदनावर तहसील पहुंची। यहाँ पर राहुल गांधी ने उद्योग पतियों, युवावे रोजगारी और जाती जनगर्ना की मुद्दे को लेकर केंद्र सरकार और पियम मोधी पर निशाना साधा। जनसभा को समोधित करते हुए कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी ने कहा कि भाजपा की विचारधार गरीबों और दलितों को अपमानित करने की है। भाजपा ने आदिवासियों को वनवासी कहना शुरू कर दिया, जो व्यक्ति जमीन का सबसे पहला मालिक था। वो आपको आदिवासी नहीं कहना चाहते, अगर वो आपको आदिवासी कहेंगे, तो आपको जल, जंगल और जमीन का हग देना पड़ेगा। सुनिये राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा। यहाँ पे आदिवासी भाई बेहन आज ज्यादा आए हैं, तो थोड़ी सी मैं आपकी बात करना चाहता हूँ, कुछ समय पहले, किसी ने मुझे मोबाइल फोन पे एक वीडियो भेजा, मध्यप्रदेश का कोई नेता था, मुझे वीडियो भेजा, मैंने वीडियो को प्ले किया, प्ले दबाया, और उस वीडियो में एक बीजेपी का नेता आदिवासी योवा के उपर, पिशाप कर रहा था, और मैंने सोचा, ये कैसी सोच है, कि बीजेपी का एक नेता, आदिवासी पर पिशाप कर रहा है, और दूसरी साइड, उसका कोई चमचा, वीडियो ले रहा है, और वो वीडियो, सिर्फ मध्यप्रदेश में नहीं, पुरे देश में, वाइरल हुआ, शाइद वो देश के बाहर भी गया होगा, यह है विचारदारा, बीजेपी के, सिर्फ आदिवासीों के साथ नहीं, दल्यतों के साथ, आदिवासीों के साथ, गरीब पिछणों के साथ, जहां भी, यह कमजोर लोगों का अपमान कर सकते हैं, कुछ समय पहले, इनके भाषन में मैंने सुना, आदिवासीों को, इन्होंने वन वासी कहना शुरू कर दिया, अब पतर नहीं, आप में से आप, आप, यहां युवा बैठे हैं, आप शाहिद को हो भई, इन दो शब्दों में क्या फर्क है, आदिवासी में, और वन वासी में क्या बड़ा फर्क है, आदिवासी का मतलब, वो व्यक्ति, जो इस जमीन का सबसे पहला मालिक था, यह लोग आपको बताते नहीं हैं, मगर ऐसा समय था, जब इस देश में, पूरे देश में, आदिवासी लोग रहते थे, आप देश के पहले मालिक हो, और यह आपको आदिवासी नहीं कहना चाहते, क्योंकि अगर यह आपको आदिवासी कहेंगे, तो इन्हें आपको जंगल, जल, और जमीन का हक देना पड़ेगा, क्योंकि आप कहोगे, मुधी जी, शिवराज जी, हम आदिवासी हैं, आदिवासी शब्द का मतलब है, कि हम हिंदुस्तान के सबसे पहले मालिक हैं, ये जल, ये जंगल, ये जमीन, हमारी थी, और आप आज को, आज आपको, जल, जमीन और जंगल का अधिकार हमें देना पड़ेगा, वन वासी का मतलब, वो लोग जो जंगल में रहते हैं, आदिवासी, हिंदुस्तान के ओरिजिनल मालिक, वन वासी, वो जंगली लोग जो जंगल में रहते हैं, इससे बड़ा आपका अपमान नहीं हो सकता, आप वन वासी नहीं हो, आप हिंदुस्तान के ओरिजिनल मालिक हो, और इस बात को समझ कर, इस बात को मान कर, कॉंग्रेस पार्टी ने, ट्राइबल बिल दिया, जमीन अधिकरन बिल दिया, पेसा कानून दिया, आपकी जमीन आपको वापिस दि, जंगल में आपको हक दिया, क्यूं क्योंकि हम आपको आदिवासी मानते हैं, उनका कहना है, कि भाई आप वनवासी हो, आप जंगल में रहो, आपको ना हम जंगल का हग देंगे, ना जल देंगे, ना जमीन देंगे, और आस्ते आस्ते, आपसे जंगल भी छीनते जाएंगे, और फिर एक दिन आएगा, जब हिंदुस्तान में आपको जंगल नहीं देखेगा, फिर वो आपसे कहेंगे, भाईया, आप वनवासी हो, मगर वन तो है ही नहीं, खतम हो गया, तो जाओ, मजदूरी करो, भीक मांगो, भूके मरो, ये, इन दो शब्दों के बीच में फर्क है, अब, आपकी आबादी, हिंदूस्तान में तकरीबन आठ परसेंट है, ये नमबर याद रखिए, जीतू जी, मध्यप्रदेश में आदिवासियों के अबादी कितनी है, मध्यप्रदेश में, मध्यप्रदेश में आपकी 22 परसेंट है, 24 परसेंट, 24 परसेंट, और हिंदूस्तान में आपकी अबादी आठ परसेंट है, अब आप एक काम कीजिए, हिंदूस्तान की, सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालिये, चाहते हो, मैं आपको दे दूँगा, और उनके मालिकों के नाम पढ़िये, 200 मालिकों में से, आपको एक मालिक आदिवासी वरका नहीं मिलेगा, फिर मीडिया के मालिकों की लिस्ट निकालिये, ये बड़े-बड़े जो अंकर हैं, इनकी लिस्ट निकालिये, उस लिस्ट में आपको एक आधिवासी नाम नहीं मिलने वाला है सही बोल रहा हूं जूट बोल रहा हूं सही बोल रहा हूं ना हिंदुस्तान की सरकार को 90 लोग चलाते हैं आये सबसर हैं पूरा का पूरा बजट ये बाटते हैं डिफेंस में कितना जाता है आपके बच्चों के शिक्षा में कितना जाता है मनरेगा में कितना जाता है स्वास्त में कितना जाता है ये 90 लोग डिसाइड करते हैं बड़े बड़े ओफिस में बैठते हैं दिल्ली में मंत्री मंदलों में बैठते हैं और आपका पैसा GST का पैसा जो आप देते हो आप जो सिर हिला रहे हैं आप आपने शर्ट करी दी 18% आपने दिया अधानी वोही शर्ट करीता तो वो भी 18% देता तो आपका पैसा है 90 में से एक अपसर आदिवासी एक और अगर हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे खर्श करती है बजट में तो आदिवासी अपसर 10 पैसे का निर्णे लेते हैं अबादी 8% भागीदारी लगते नहीं लगते लगते न प्राइवेट कॉलेजेज यूनिवर्सिटीज के मालिकों के लिस निकालिए उसमें आपको एक अधिवासी नहीं मिलेगा चोट लगती है प्राइवेट हस्पताल में जाते हैं लाकों रुपे चले जाते हैं सरकार उनको जमीन देती है प्राइवेट हस्पतालों को फ्री में किसकी जमीन आपकी जमीन प्राइवेट हस्पतालों के लिस निकालो उसमें आपको एक आधिवासी नहीं मिलेगा एक मालिक नहीं मिलेगा यह आपकी सचाही है इसमें आप अकेले नहीं हो जो आपके साथ हो रहा है वो दलिदवर के साथ भी हो रहा है जो उनके साथ हो रहा है वो पिछडों के साथ भी हो रहा है वो गरीब जेनरल कास के साथ भी हो रहा है एक तो परसेंट लोग है जोने ने पूरे हिंदुस्तान का कब्जा कर लिया है अदानी जी यहाँ आपकी जमीन चीनते हैं हिमाचल में सेथ का बिजनस करते हैं मुंबाई का एटपर्ट चलाते हैं इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चानल को और बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले स्ब्सक्राइब करें इंडिया ठाल में भूले झाल झाल